नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने पसंदीदा प्लेटफॉर्म PKD Education Hub पर। और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जो क्लास नाइन्थ और टेंथ यानी कि इलेवेंथ के लिए जो नवोदय का फॉर्म आया है उसकी पूरी जानकारी देखेंगे कि उसकी एलिजिबिलिटी क्या है, साथ ही उसका लास्ट डेट क्या है और इसकी तैयारी कैसे करनी है। इन सारी पहलुओं पर हम लोग इस वीडियो में चर्चा करेंगे, तो बने रहिए वीडियो के लास्ट तक। और फिर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देंगे और चैनल पर पहली बार आए होंगे तो सब्सक्राइब कर देंगे। सबसे पहले तो इस बात को समझना जरूरी है कि जो नवोदय में क्लास नाइन्थ और इलेवेंथ के लिए जो फॉर्म आता है वो एक लेटरल एंट्री होता है। अब आप लोग सोच रहे हो कि लेटरल एंट्री क्या होता है, तो मैं आप लोगों को बता दूं कि क्लास सिक्स के लिए ही इसमें मेन एग्जाम होता है। बात समझ में आ रहा है? नवोदय के लिए जो क्लास सिक्स होता है उसी के लिए मेन एग्जाम होता है, लेकिन कुछ परिस्थितियों के चलते हो सकता है कि कुछ बच्चे जा करते अगर क्लास सिक्स में एडमिशन ले लिए, जाते जाते वो क्लास एट तक कुछ बच्चे जो होते हैं विद्यालय छोड़ देते हैं, तो वो सीट क्या हो जाता है, वैकेंट हो जाता है। तो उसी वैकेंट सीट को भरने के लिए जो खाली हुआ है उसी वैकेंट सीट को भरने के लिए नवोदय विद्यालय क्लास नाइन्थ का एग्जाम लेती है। हो सकता है कि कुछ बच्चे जाते जाते टेंथ क्लास तक वो विद्यालय छोड़ दें, तो उसके लिए क्लास इलेवेंथ के लिए एंट्रेंस एग्जाम लेती है। तो इसी को लेटरल एंट्री कहते हैं या लेटरल वैकेंट कहते हैं या लेटरल वैकेंसी कहते हैं। तो चलिए आप समझेंगे कि हम लोग इसका फॉर्म कैसे भरेंगे और फॉर्म की जो है लास्ट डेट क्या है। तो सबसे पहले आपके अपने मोबाइल के क्रोम पर जाना है, वहां पर आपको टाइप करना है navodaya dot G O V dot in. आपके सामने सबसे फर्स्ट इंटरफेस यहीं खुलेगा। अब जो फर्स्ट इंटरफेस जो है ये ऑफिशियल इंटरफेस है, आप यहाँ से क्लिक करके भी पहुँच सकते हैं, या तो यहाँ पर जो दिया है फिल अप ऑनलाइन एप्लीकेशन, यहाँ से भी आप लोग पहुँच सकते हैं। कहीं से भी करेंगे वो सेम कंडीशन आपके सामने खुलेगा, सेम इंटरफेस खुलेगा। तो देख लेते हैं कि इसमें सारी जानकारियाँ क्या है। सबसे पहले ऊपर में दिया है कि click here to submit online application form for class ninth. ऊपर वाला जो दिया है वो नाइन्थ के लिए दिया है और जो रेड में लिखा है ये इलेवेंथ के लिए दिया है। दोनों लेटरल एंट्री है और दोनों का जो लास्ट डेट है इकतीस अक्टूबर अभी तक फॉर्म में दिखा रहा है। हो सकता है कि आगे बढ़ा भी सकता है, लेकिन अभी जो है इसके लिए इकतीस अक्टूबर 2023 तक समय है। एज जो है इसमें जो क्लास नाइन्थ के जो बच्चे क्लास नाइन्थ के लिए फिलअप करेंगे वो तेरह से पंद्रह होना चाहिए और साथ ही ये जो क्लास टेंथ वाले बच्चे हैं इनके एटीन प्लस नहीं होना चाहिए और पंद्रह से ज़्यादा होना चाहिए। किसी देखिए किसी एक इंटरफेस पर क्लिक करेंगे तो आप में जो दोनों है, ठीक है, जो दोनों इसमें है आप लोगों का जो दोनों इंटरफेस है उसमें सेम कंडीशन खुलेगा। तो इसको समझेंगे हम लोग कि सेम कंडीशन में आखिर इसमें क्या समझा रहा है। देखिए आप लोगों को जब फॉर्म भरने जाएंगे, ठीक है, तो आपको क्या क्या चीजें लेकर के जानी है, सबसे पहले इस चीज को समझ लीजिए। आपका एक लेटेस्ट पासपोर्ट साइज फोटो होना चाहिए, पासपोर्ट साइज फोटो, ऐसा नहीं कि आप क्लास एट में हैं तो लेकर चले गए टू क्लास वाला पासपोर्ट साइज फोटो, लेटेस्ट होना चाहिए जिससे आप लोगों को पहचान मतलब कि आ सके कि आप ही हैं। दूसरी बात यह है कि आप अपना मोबाइल नंबर लेकर के जाएंगे, आपके पास नहीं होता अपने पेरेंट्स का, अपने घर का मोबाइल नंबर लेकर जाएंगे, और मोबाइल नंबर ऐसा लेकर जाएंगे जो हमेशा चालू हो। उसका ईमेल आप लोगों को याद होना चाहिए। बात समझ में आ रहा है? इसके अलावा आप अपने किसी पेरेंट्स, पेरेंट्स में अपने माता पिता को किसी एक को गार्जियन को लेकर के जाएंगे वहां पर, ताकि आप लोगों का सिग्नेचर वेरीफाई हो सके। आपको सिग्नेचर तो करना ही है, लेकिन साथ ही आपके पेरेंट्स को भी करना है। इसके अलावा जब आप लोग फॉर्म भरेंगे तो फॉर्म में वो सारी डिटेल्स डालनी पड़ेंगी, नाम, एड्रेस, पिन कोड। सबसे पहले आपका यह इंटरफेस आएगा। फिर जब उसको स्वाइप करते हुए जाएंगे तो जो अभी आप मान लीजिए कि अगर आप अभी एट्थ क्लास में पढ़ रहे हैं, नाइन्थ के लिए फॉर्म फिलअप करेंगे, तो नाइन्थ के लिए तो फॉर्म फिलअप कर दिए, लेकिन उसके नीचे क्या दिया हुआ है कि आप एट्थ क्लास में जो पढ़ते हैं उसकी भी डिटेल्स आपको देनी है। जैसे कि आप एट्थ क्लास में कहाँ पर पढ़ रहे हैं, वो स्कूल जो है रिकॉग्नाइज है कि नहीं है, यानी कि मान्यता प्राप्त है कि नहीं है, अभी किस डिस्ट्रिक्ट में है, किस जगह पर है। तो वो आपको जो पिछला स्कूल है यानी कि जो पढ़ रहे हैं या पढ़ रहे थे, उन सभी विद्यालय का भी आपको इसमें डिटेल्स फिलअप करना है। तो यहाँ तक उम्मीद है कि आप लोगों को सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। इसके अलावा यदि आप लोगों को कोई मन में प्रश्न है तो आप लोग कमेंट करके बता भी सकते हैं कि इसकी हम लोग तैयारियां कैसे करेंगे। तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि हमारे इस चैनल के थ्रू जो कि हमारी क्लासेस एप्लीकेशन पर चलती हैं, जिसमें सारी फैसिलिटीज आप लोग एक बार देख सकते हैं कि सारी फैसिलिटीज क्या प्रोवाइड कराई जाती हैं। और बहुत सारे बच्चे हमारे यहाँ से तैयारी करते भी हैं और बहुत सारे बच्चों का सिलेक्शन हुआ भी है। तो हमारे यहाँ अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो हमारी क्लासेस जो है एप्लीकेशन के थ्रू चलती हैं, जो कि हमारी एप्लीकेशन का जो नाम है वो PKD Education Hub है, और जो हमारे चैनल का नाम है वही एप्लीकेशन का भी नाम है। तो आप लोग इसको इंस्टॉल करके अपने फ़ोन में आप वहां से हमसे जुड़ सकते हैं और बहुत ही मिनिमम फी में, बहुत ही मिनिमम फी में इसकी तैयारियां स्टार्ट कर दी गई हैं। अब हम लोग बात करेंगे इसके सिलेबस की। तो देखिए इसमें सिर्फ और सिर्फ चार सब्जेक्ट की बात करता है, चार सब्जेक्ट से ही इसमें क्वेश्चंस आते हैं। आप लोगों को मैं बता दूं कि क्वेश्चन की जो संख्या रहती है वो सौ क्वेश्चंस रहते हैं इसमें, और समय जो रहता है दो घंटे, और एग्जाम जो होता है वो ऑफलाइन होता है। क्या होता है भाई? ऑफलाइन। ऑफलाइन का मतलब कि गोल गोल आपको रंगना है ओएमआर सीट पर। बात समझ में आ गया? वो चारों सब्जेक्ट कौन कौन से हैं इसकी भी जानकारी हम लोग ले लेते हैं। वो चार सब्जेक्ट जो है, सबसे पहले आप लोगों को मैं इंग्लिश बता दूं। इंग्लिश के जो इसमें क्वेश्चंस रहते हैं वो पंद्रह क्वेश्चंस रहते हैं। बात समझ में आ गया?
हिंदी के जो इसमें क्वेश्चन रहते हैं वो भी पंद्रह क्वेश्चन रहते हैं। मैथ के जो प्रश्न इसमें होंगे आपके वो थर्टी फाइव, पैंतीस क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ मैथ्स के रहते हैं। और साथ ही आप लोगों का साइंस का, साइंस का भी पैंतीस प्रश्न आप लोगों को इस एग्जाम में देखने को मिलेंगे। बात समझ में आ गई? यानी कि टोटल मिलाकर के आप लोगों को सौ क्वेश्चंस का एग्जाम होगा, जिसमें आप लोगों के समय जो रहेंगे दो घंटे रहेंगे। इसके अलावा आप लोगों को हो सकता है कि पंद्रह मिनट का समय क्वेश्चन को पढ़ने के लिए दिया जाए। क्वेश्चन का जो पैटर्न रहेगा वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में रहता है, हिंदी प्लस इंग्लिश, यानी कि जो क्वेश्चन को आप लोगों को हिंदी में देखने को मिलेगा वही क्वेश्चन सेम क्वेश्चन को इंग्लिश में भी लिखेगा, सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश के प्रश्न को छोड़ करके और हिंदी के प्रश्न को छोड़ करके। यानी कि जो मैथ के प्रश्न रहेंगे वो हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखेगा, साथ ही साइंस के प्रश्न को भी हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखेगा। एग्जाम की संभावना है कि आप लोगों का एग्जाम इसका जो है जनवरी या फरवरी तक इसका हो जाना है, क्योंकि हमेशा जो है इसका फरवरी तक एग्जाम हो जाता है। तो यहाँ तक आप लोगों को सारी चीज़ें समझा दी गई। इसके अलावा यदि आपके मन में कोई प्रश्न हो, कोई डाउट हो, तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं, इसकी प्रॉपर रिस्पॉन्स की जाएगी। और साथ ही न हमारे इस चैनल पर न सिर्फ नवोदय की बल्कि सीएचएस और सैनिक विद्यालय के भी तैयारी कराई जाती है, जिसकी सभी क्लासेस स्टार्ट कर दी गई हैं। यदि आप तैयारी करना चाहते हैं तो जो नंबर्स दिए गए हैं आप उस पर कंटेक्ट कर सकते हैं। और हमारी एप्लीकेशन जो है PKD Education Hub, वहां से डाउनलोड करके आप इस बैच में इनरोल हो सकते हैं, जिसकी लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या आप लोग प्ले स्टोर से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। यदि आप लोगों को कहीं प्रॉब्लम होता है कोर्स को समझने में तो आप हमें कॉल कर सकते हैं, पूरा से आप लोगों को हेल्प की जाएगी। चलिए फिर मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।